जो पानी चूहे पीते हैं यानी कि काबा पीते हैं वो यहाँ के भक्त जो हैं वो भी पीते हैं। अभी मेरे साथ ये भक्त हैं इस देखिए आप इस मिट्टी के बर्तन में ये चूहे यहाँ पर खेल रहे हैं। यहाँ से इस भाई साहब ने पानी का एक चलू भरा है।
यमराज यमराज के पास नहीं जाते हैं सब चीज़ यही है ये हमारा परिवार है।
आपका सरग नर्क में नहीं यहीं आते हैं।
यही है हमारा दूसरी दुनिया से कोई मतलब नहीं है बीमारी नहीं होती कोई डिजीज नहीं होती कुछ भी नहीं होता आस्था और विश्वास है।
यहाँ पर असंख्य जो है वो काबे हैं। दोस्तों आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर आपको बहुत सारे चूहे नजर आ रहे हैं। आमतौर पर इतने सारे चूहे हम लोग देखते नहीं हैं, लेकिन इन तस्वीरों में जो आपको चूहे नजर आते हैं आ रहे हैं, इनको चूहे नहीं बल्कि काबा कहते हैं। और ये काबा यानी कि एक मंदिर परिसर में है जो आपको नजर आ रहे हैं, इतने ही नहीं इसकी न जाने कितने गुणा यानी कि असंख्य काबे यहां पर आपको नजर आएंगे। और ये सिर्फ और सिर्फ करणी माता जी का मंदिर जो देशनोक राजस्थान के बीकानेर जिले में है, जहां पर है। आज इस रहस्यमयी मंदिर की हमने जो आपको पहले कहानी बताई थी, इसमें एक एक और ऐसी चीज जोड़ने जा रहे हैं। यहाँ माता जी के प्रति श्रद्धा यहाँ के लोगों की, यहाँ के भक्तों की कितनी है वो दिखाते हैं। वैसे तो हम चूहों से कतराते हैं कि ये घरों में नुकसान कर देंगे, जब ये चूहे मर जाते हैं उनकी बहुत बड़ी स्मेल आती है, डिजीज, न जाने क्या क्या बातें करते हैं। लेकिन यहाँ चूहों का एक अलग ही राज है। वो राज ये कि यहाँ जो पानी चूहे पीते हैं यानी कि काबा पीते हैं, वो यहाँ के भक्त जो हैं वो भी पीते हैं। अभी मेरे साथ ये भक्त हैं, इस देखिए आप इस मिट्टी के बर्तन में ये चूहे यहाँ पर खेल रहे हैं। यहाँ से इस भाई साहब ने पानी का एक चलू भरा है और ये पिया है।
ये
क्या है इसकी मान्यता, ऐसा क्यों करते, इनसे ही बात करेंगे।
देखिए
आप अपना परिचय बताएं, उसके बाद ये ये बात बताएं।
देखिए मेरा नाम गजेंद्र सिंह है और हम मंदिर के परिवार करणी जी के परिवार से हैं यहीं रहते हैं। माँ करणी जी के सर्वप्रथम मंदिर आते हैं तो माँ करणी जी के दर्शन करने के पश्चात जहाँ भी कोई पात्र मिलते हैं वो का माता जी का मतलब चरणामत समझ के जो भी बीमार होता है कोई भी किसी प्रकार की शरीर में वेदना होती है उस हिसाब से हम चरणामत ले लेते हैं। कोई बीमारी नहीं होती कोई डिजीज़ नहीं होती कुछ भी नहीं होता आस्था और विश्वास है। तो यहाँ इस एक ये है मतलब कोई भी किसी प्रकार की कुछ भी नहीं होता। जब भी आपके मतलब आप में आस्था है और आप यहाँ आते हैं ये जो काबा पानी पीते हैं इस चरना मतलब इसको चरणामत के स्वरूप में आप लेते हैं तो ठीक हो जाते हैं आस्था और विश्वास।
ये सब लोग भक्त आते हैं, श्रद्धालु सब।
बिल्कुल जो भी जिसकी इच्छा है वो लेते हैं हम तो सारे लेते हैं। जो भी लेता है भक्त तो लेते हैं जो माँ माँ के इतिहास को जानते हैं माँ से संबंधित माँ माँ के प्रति
ये काबा, ये ये माता जी के क्या, इसको क्या बोलते हैं आप, काबा ये क्या है इनका? क्या
काबा ये हमारा परिवार ही है हमारा परिवार है। और
कहते हैं कि करणी माता जी का जो परिवार है, उनके पारिवारिक सदस्य हैं, उनकी मृत्यु होने के बाद उनकी जो
हम धर्मराज यमराज के पास नहीं जाते हैं सब चीज़ यही है ये हमारा परिवार है।
आपका सरग नर्क में नहीं, यहीं आते हैं।
यही है हमारा दूसरी दुनिया से कोई मतलब नहीं है किसी देवी देवता से कोई मतलब नहीं है। हम हिंदू हैं सब मानते हैं सभी देवी देवताओं को लेकिन हमारे सब चीज़ यही है करणी माता के पास ही है स्वर्ग नरक यही है इसी मंदिर के हमारे हमारे सब कर्म और सब कुछ यही है। दूसरी जगह हमें कहीं नहीं जाना है।
आप अगर इस इनकी बातों से आपको समझ में नहीं आए तो मैं बता दूं, करणी माता जी का जहाँ विवाह हुआ था, जब माताजी ने पर्चा दिया था, उनके पति ने करणी माताजी की छोटी बहन से विवाह किया था, उनके चार पुत्र थे। उनके परिवार के आज पाँच हजार यहाँ पर उनके सदस्य हैं। यहाँ पर हजार घर हैं देशनोक में, और उनके परिवार के सदस्य, इनका ऐसा मानना है कि हमारे परिवार में किसी भी सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो हम किसी दूसरी योनि में नहीं बल्कि काबा बनते हैं, और काबा बनने के बाद मंदिर परिसर में ही रहते हैं। तो ये कहते हैं कि ये हमारे परिवार के सदस्य हैं, यहाँ पर असंख्य जो है वो काबे हैं। सही कह रहा हूँ?
असंख्य काबे हैं। और जब करणी जी ने अपने बेटे को जीवन दान दिया था, उस समय सारी ये माता जी एक रक्षित भूमि है, करीबन 36 किलोमीटर में ओरण है जहाँ करणी जी की गायें चरते हैं। उसी समय सारी सृष्टि के देवी देवता यहाँ आ गए थे। फिर करणी जी ने यहाँ कहा था कि आपको कहीं नहीं जाना है। कार्तिक चतुर्दशी को माता जी की एक विशेष परिक्रमा लगती है। तब करणी जी ने अपने पुत्र को जीवन दान दिया था। सारी सृष्टि के देवी देवता यहाँ आ गए थे। तब करणी जी ने अपने बेटों को कहा, अपने परिवार को कहा कि आपको कहीं जगह दूसरे तीर्थ जाने की जरूरत नहीं है, मेरी जो ओरण की परिक्रमा है उस ओरण की परिक्रमा करो और सारी सृष्टि के देवी देवता यहाँ आए। तो इसीलिए उसके उपलक्ष्य में माता जी की जो ओरण है उसकी परिक्रमा लगती है। आजकल तो हर चतुर्दशी को परिक्रमा लोग लगाते हैं। विशेष परिक्रमा है वो कार्तिक शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को लगती है। उसमें करीबन राजस्थान के पूरे भारतवर्ष से लोग आते हैं और परिक्रमा लगाते हैं। करीबन पंद्रह लाख लोग लगाते हैं।
बिल्कुल, हमारे जितने भी दर्शक हैं, अगर आपको मौका और समय मिले तो करणी माता जी के मंदिर में आकर के दर्शन जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस आधुनिक और तकनीकी युग में आज भी माता जी के कई सारे पर्चे हमें साक्षात नजर आते हैं। और ये अगर पर्चा नहीं है इस युग में, माता जी का कुछ रूप नहीं है, तो भला आप क्या कहेंगे, क्योंकि इसके पीछे न जाने क्या साइंटिफिक कारण होगा, लेकिन यहाँ आने के बाद आप जरूर कहेंगे कि माता जी हमारे आसपास ही हैं। जय माँ करणी।